नमस्कार दोस्तों, तो ये जो है आई दृष्टि का आई दृष्टि का जो है आया हुआ जो current affairs है, current affairs दो हज़ार चौबीस का, उसका हम अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को discussion करेंगे, जो ro और A R O U P P C S के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो नेशनल हमने खबर discussion कर लिया है, अब हम अंतर्राष्ट्रीय खबर को discussion करते हैं। तो आइए सीधे discussion पे चलते हैं कि पहला पॉइंट जो है इसमें, पोलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण किया है। ये तेरह दिसंबर दो हज़ार तेईस की खबर है और अक्सर जो है क्वेश्चन पूछता है, दूसरे जगह के राष्ट्रपति, दूसरे जगह के प्रधानमंत्री का जो है दूसरे देश का पूछता है। तो डोनाल्ड डोनाल्ड टस्क नाम है इनका, पोलैंड के नए जो पी एम है। Quality of living city ranking दो हज़ार तेईस किसके द्वारा जारी की गई है? तो मर्सर द्वारा जारी किया जाता है। बारह दिसंबर दो हज़ार तेईस को तेईस की ये खबर है। रैंकिंग में कितने शहरों को शामिल किया गया है? दो हज़ार दो सौ इकतालीस। अब देखिए ये पॉइंट है इसका और ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। रैंकिंग में शीर्ष जो तीन शहर हैं उसमें वियना जो ऑस्ट्रिया का है ये फर्स्ट पे है, ज्यूरिख जो स्विट्जरलैंड का है और ऑकलैंड जो न्यूजीलैंड का है इसमें। नेक्स्ट इसी में ही पॉइंट है, रैंकिंग में कितने भारतीय शहरों को शामिल किया गया है। भारतीयों की बात हो रही है तो सात शहर शामिल किया है, जिसमें एक सौ तिरेपन रैंक मिला है हैदराबाद तेलंगाना को, एक सौ चौवन पुणे महाराष्ट्र को, एक सौ छप्पन बेंगलुरु कर्नाटका को और एक सौ इकसठ जो है चेन्नई तमिलनाडु को, और वहीं एक सौ चौंसठ मुंबई महाराष्ट्र को, एक सौ सत्तर कोलकाता पश्चिम बंगाल को और एक सौ बहत्तर जो है नई दिल्ली दिल्ली को मिला है। यह रैंकिंग हासिल हुआ है। मर्सर द्वारा यह रैंकिंग जारी किया जाता है, quality of living city ranking. Global river cities alliance G R C A कहाँ लॉन्च किया गया है? दस दिसंबर की यह खबर है दो हज़ार तेईस के, दुबई में कॉप अट्ठाईस में। अब कॉप अट्ठाईस से रिलेटेड है तो ये और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखा जाए ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस की बात हो रही है तो ये कॉप अट्ठाईस के दौरान लॉन्च किया गया है। इस अलायंस में भारत समेत कितने देश शामिल हैं? तो ग्यारह देश शामिल हैं। इस अलायंस में शामिल देश कौन कौन से हैं? देखा जाए तो भारत है, डेनमार्क है, कंबोडिया है, जापान है, भूटान है, ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड, मिस्र, घाना, हंगरी और अमेरिका शामिल है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हो रही है, किस शहर की मेजबानी में global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है? ये बारह से चौदह दिसंबर दो हज़ार तेईस की खबर है, नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। क्या? G P A I global partnership on artificial intelligence New Delhi में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पॉइंट है कि किस देश के राष्ट्रपति विलियम समोई रूटो भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए थे? चार से छह दिसंबर दो हज़ार तेईस की ये खबर है। तो केन्या के राष्ट्रपति हैं जो है विलियम समोई रूटो। अमृत सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण के लिए अंतर सरकारी समिति का अठारहवां सत्र कब आयोजित किया गया है? तो पाँच से आठ दिसंबर दो हज़ार तेईस को। इस बैठक का आयोजन कसाने बोत्सवाना में आयोजित हुआ है। इसका आयोजन जो है किसके द्वारा किया गया है? तो यूनेस्को द्वारा किया गया है।
और इसमें किस भारतीय नृत्य को मानवता की एक अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर घोषित किया गया है? तो गरबा को जो है अब ये इंपॉर्टेंट हो जाता है करंट के लिए, और ये वेरी इंपॉर्टेंट है, मतलब कह सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये यूनेस्को द्वारा आयोजित होता है। तो गरबा को जो है भारतीय नृत्य की मानवता की एक अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर घोषित किया गया है गरबा। या किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो गुजरात का है, ये आप जानते रहिए गरबा के बारे में। यूनेस्को की इस सूची में शामिल होने वाला या भारत की कौन सी अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर है? तो पंद्रहवीं है। अमूर्त जो सांस्कृतिक धरोहर होती है, अमूर्त मतलब इस चीज को छू नहीं सकते हैं, वो अमूर्त सूची में आता है, तो पंद्रहवीं है। Times person of the year दो हज़ार तेईस किसे चुना गया है? छह दिसंबर दो हज़ार तेईस को। तो टेलर टेलर स्विफ्ट का नाम जान ही रहे होंगे, पॉप गायक है ये, अमेरिका के पॉप गायिका और अभिनेत्री हैं ये Taylor Swift. C E O of the year दो हज़ार तेईस किसे चुना गया है? तो सैम ऑल्टमैन ओपन ए आई के हैं। एथलीट ऑफ the year दो हज़ार तेईस किसे चुना गया है? तो लियोन मेसी को चुना गया है, फुटबॉल से संबंधित है ये। दुनिया के सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में सूची किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो पाँच दिसंबर की खबर है, ये फोर्ब्स द्वारा, ये लगभग सभी को पता होगा, लेकिन इसमें यह पूछता है कि कौन कौन सी महिलाएं शामिल हैं, कौन सी नहीं है, भारत की कौन सी महिलाएं शामिल हैं, तो ऐसा क्वेश्चन बनता है। फोर्ब्स द्वारा जारी किया जाता है। सूची में तीन जो महिलाएं शीर्ष पे हैं, उर्सुला वान डेर लेयन, ये अध्यक्ष हैं यूरोपीय आयोग की, क्रिस्टीन लैगार्डे अध्यक्ष हैं यूरोपीय सेंट्रल बैंक की, कमला हैरिस उपराष्ट्रपति हैं अमेरिका की। इस सूची में जो भारतीय भारतीय महिलाएं हैं उनमें देखा जाए तो निर्मला सीतारमण जी शामिल है। समग्र रैंकिंग की बात करें तो ये बत्तीसवें स्थान पर है और भारत में ये प्रथम है। रोशनी नाडर मल्होत्रा समग्र रैंकिंग की बात करें तो साठ पे हैं। सोमा मंडल समग्र रैंकिंग में बात करें तो सत्तरवें नंबर पे हैं। किरण मजूमदार शाह समग्र रैंकिंग में बात करें तो छिहत्तर नंबर पे हैं। ये किस देश ने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर होने की घोषणा की है? ये छह दिसंबर की खबर है दो हज़ार तेईस की। तो इटली ने जो है चीन के one belt one road initiative वाला जो प्रोग्राम इनका चल रहा है उससे जो है बाहर इटली होने की घोषणा कर दिया है। भारत ने किस देश के साथ संयुक्त रूप से lead I T two point zero का शुभारंभ किया है? तो ये स्वीडन के साथ किया है। इसका फुल फॉर्म जान लीजिए, यहाँ पर देखिए आया भी है, leadership group of industries transition two point zero, ठीक है, स्वीडन के साथ किया है, ये आप ध्यान में रखिएगा क्योंकि पूछता है किसके साथ संयुक्त रूप से इस शुभारंभ किया है, तो स्वीडन के साथ। Leader group of industries industry transition two point zero. किस देश को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन I M O परिषद के लिए पुनः निर्वासित किया गया है? एक दिसंबर की खबर है, भारत को। भारत को किस द्विवार्षिक द्विवर्षीय कार्यकाल के लिए चुना गया है? तो दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए चुना गया है। ये I M O परिषद के लिए पुनः निर्वाचित किया गया है अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, जो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक दो हज़ार चौबीस किसके द्वारा जारी किया गया है? सबसे पहले आप जानते रहिए कौन सा ये रिपोर्ट है, सूचकांक है, ये इंडेक्स है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, Germanwatch and New Climate Institute तथा क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल के द्वारा ये जारी किया जाता है हर साल। सूचकांक में कितने देशों को शामिल किया गया है? तो तिरसठ देश हैं और प्लस यूरोपीय संघ ई यू।
प्रथम तीन में कोई शामिल नहीं है। सूचकांक में शीर्ष जो तीन देश की बात होती है, डेनमार्क, एस्टोनिया और फिलीपींस शामिल है। तो एस्टोन डेनमार्क की बात करें तो seventy five point five nine score है। एस्टोनिया की बात करें तो seventy two point zero seven है। फिलीपींस की बात करें, फिलीपींस लिखना चाहिए, Philippines seventy point seven zero. वहीं भारत की रैंकिंग की बात करते हैं तो सातवें नंबर पे है। प्रथम तीन में तो कोई शामिल ही नहीं है, बाकी फोर्थ फिफ्थ सिक्स के बाद जो है सेवन्थ नंबर पे भारत है सेवेंटी पॉइंट टू फाइव अंक के साथ। किसने ग्लोबल कूलिंग वॉच दो हज़ार तेईस रिपोर्ट जारी की है? तो यू एन ई पी, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा ये रिपोर्ट जारी किया गया, ग्लोबल कूलिंग वॉच दो हज़ार तेईस। रिपोर्ट के अनुसार बात करें दो हज़ार बाईस में शीतलन संबंधी ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जनों में जी ट्वेंटी देशों को कितने प्रतिशत हिस्सेदारी थी? तो बयासी परसेंट जो है हिस्सेदारी थी। सिर्फ जी एस जी गैस उत्सर्जन में बात करते हैं हम लोग, बयासी परसेंट ये जी ट्वेंटी देशों का वो शामिल है। अर्ली वार्निंग्स फॉर ऑल पहल किसके द्वारा प्रारंभ की गई है? तो ये दिसंबर दो हज़ार तेईस की खबर है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा अर्ली वार्निंग्स फॉर ऑल पहल है ये। इस पहल का क्या उद्देश्य है कि दो हज़ार सत्ताईस तक सभी को खतरनाक मौसम और प्राकृतिक आपदाओं से सुरक्षित करना। ये अब इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं, इसको ध्यान में रखिएगा आप। अर्ली वार्निंग्स फॉर ऑल पहल है किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन के द्वारा। और इस पहल का उद्देश्य समझते रहिए कि दो हज़ार सत्ताईस तक, हो सकता है ऑप्शन में दो हज़ार पच्चीस दे दे या दो हज़ार तीस दे दे, लेकिन यहाँ पर देखिए दो हज़ार सत्ताईस तक सभी को खतरनाक मौसम और प्राकृतिक आपदाओं से सुरक्षित करना है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, यूनिसेफ ने किस देश के सहयोग से ग्रीन राइजिंग पहल को लॉन्च किया है? तो भारत के सहयोग से यूनिसेफ ने ग्रीन राइजिंग लॉन्च किया है। यह पहल कहाँ लॉन्च किया है? तो कॉप ट्वेंटी एट में। कॉप ट्वेंटी एट में बहुत सारे पहल इनिशिएटिव लिए गए हैं, उसको ध्यान में रखना है। ये पहले नंबर आप जानते रहिए कहाँ पर हुआ था, यू ए ई में। तो इसमें देख लीजिए कि यह पहल कहाँ लॉन्च किया गया है, तो कॉप ट्वेंटी एट शिखर सम्मेलन दुबई में, यू ए ई में। विस डब्ल्यू I S E शिखर सम्मेलन का ग्यारहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? जो अट्ठाईस से उनतीस नवंबर दो हज़ार तेईस दोहा कतर में। विस का विस्तृत रूप बात करते हैं तो World Innovation Summit for Education के लिए। या इसकी जो थीम थी रचनात्मक प्रवाह, कृत्रिम बुद्धिमत्ता के युग में मानव का विकास, Creative fluency human flourishing in the age of A I. किस भारतीय को विस प्राइज फॉर एजुकेशन से सम्मानित किया गया है? तो सफीना हुसैन को, पहली भारतीय महिला है। अब ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए, वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहली भारतीय महिला है ये, विस प्राइज से सम्मानित किया गया है इन्हें। World Innovation Summit for Education इसका फुल फॉर्म होता है। न्यूजीलैंड का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो क्रिस्टोफर लक्सन को। कौन सा मंदिर परिसर इटली के पोम्पई को पीछे छोड़कर विश्व का आठवां आश्चर्य बन गया है? तो अंकोर वाट मंदिर जो कंबोडिया का है। इसको अब समझ लीजिएगा कि अंकोर वाट मंदिर जो है कंबोडिया का विश्व का आठवां अजूबा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि अफ्रीकी देश लाइबेरिया का राष्ट्रपति किसे चुना गया है? नवंबर दो हज़ार तेईस का खबर है, जोसेफ बोकाई को। बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को शपथ ग्रहण करेंगे।
APEC A P E C leader week दो हज़ार तेईस कहाँ आयोजित किया गया है? ग्यारह से सत्रह नवंबर की खबर है दो हज़ार तेईस का, सैन फ्रांसिस्को यू एस ए में। थीम क्या है कि सबके लिए एक लचीले और संधारणीय भविष्य का निर्माण। लग्जमबर्ग का नया प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? लग्जमबर्ग का तो ल्यूक फ्रीडन को नियुक्त किया गया है। हो सकता है पॉइंट में थोड़ा कम याद रहे, लेकिन एक दो बार सुनेंगे याद रहेगा। हम current affairs पे पूरे क्वेश्चन को ही करेंगे, एक एक महीने वाइज करेंगे, पूरे क्वेश्चन को करेंगे। इससे पहले मैंने क्विज किया है, GHATNACHAKRA का ही है, आप देख सकते हैं। मालदीव के नए राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ग्रहण किया है? तो सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस की खबर है ये, डॉक्टर मोहम्मद मुइज्जू। चक्रवात जो है मिधिती, पहले नंबर आप नाम याद रखिए, मिधिली नाम है इसका। मिधिली कहाँ आया था? बंगाल की खाड़ी में। इस चक्रवात का नामकरण किसने किया? तो मालदीव ने दिया था। इस चक्रवात से मुख्यतः कौन कौन से देश प्रभावित हुए? तो भारत और बांग्लादेश। इनोवेशन हैंडशेक कहाँ लॉन्च किया गया है? तो सैन फ्रांसिस्को में। इसका उद्देश्य है कि भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय तकनीकी संबंधों को मजबूत करना। कौन सा देश आधिकारिक रूप से treaty on convention armed forces in Europe C F E से बाहर हो गया है? तो रसिया जो है, रूस जो है बाहर हो गया है। क्यू एस विश्व यूनिवर्सिटी रैंकिंग एशिया दो हज़ार चौबीस किसके द्वारा जारी की गई है? आठ नवंबर दो हज़ार तेईस की खबर है। तो क्यू एस जो है यह कौन सा संस्करण है? सोलहवां। रैंकिंग में सर्वाधिक स्थान संस्थान किस देश के हैं? तो भारत के एक सौ अड़तालीस है। रैंकिंग में शीर्ष स्थान की बात होगी तो पेकिंग यूनिवर्सिटी है जो चीन का है। रैंकिंग में भारत का जो शीर्ष संस्थान है वो आई I T Bombay है, चालीसवें रैंक प्राप्त हुआ है। किसने इकोलॉजिकल थ्रेट रिपोर्ट दो हज़ार तेईस जारी की है? तो Institute for ECONOMICS and Peace I E P द्वारा। Ecological threat report, ecological threat report ये एक नया रिपोर्ट है जो क्वेश्चन पूछ सकता है, कौन जारी किया है? तो Institute for Economics and Peace I E P. Voice of Global South शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस कब आयोजित किया गया? तो सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस को। इस सम्मेलन की अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत के जो है उन्होंने किया। वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर समिट जो है दो हज़ार तेईस सत्रह नवंबर को आयोजित हुआ था। इस सम्मेलन का जो पहला संस्करण कब आयोजित हुआ था? तो जनवरी दो हज़ार तेईस में। किसने दो हज़ार तेईस state of climate services health report जारी की है? तो दो नवंबर की खबर है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने डब्ल्यू एम ओ। पारे पर जो है मीना माता कन्वेंशन की बात हो रही है, पक्षकारों के सम्मेलन की पांचवी बैठक कॉप फाइव कहाँ आयोजित हुई की गई? तो तीस अक्टूबर से लेकर तीन नवंबर तक की खबर यह है, मतलब खबर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कॉप फाइव का आयोजन किससे संबंधित है? आप ये जानते रहिए कि पारे से संबंधित है, मीना माता कन्वेंशन है। चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर निकलने की घोषणा देखिए फिर से, अभी इटली ने किया था, फिलीपीन ने किया था, फिलीपींस यहाँ पर लिख दे रहा हूँ।
प्रथम ग्लोबल ए आई सेफ्टी समिट दो हज़ार तेईस मेजबान जो है यू के है, में कितने देशों ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता से जुड़े जोखिमों को रोकने के लिए एक विश्व के पहले समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो अट्ठाईस देशों ने हस्ताक्षर किया है। इस समझौते का क्या नाम है? तो ब्लेचिंग घोषणा। ठीक है, अब ये एक नया घोषणा है जो कि पहला है और वेरी इंपॉर्टेंट है। पूछ सकता है कि किससे संबंधित है, तो ये एक ग्लोबल ए आई सेफ्टी समिट है, global A I summit safety summit है। ए आई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता। ब्लेचली ब्लेचली घोषणा है, ये देखिए ब्लेचली डिक्लेरेशन। कितने शहरों को वर्ल्ड सिटीज डे के अवसर पर UNESCO creative cities network U C C N में शामिल किया गया है? तो इकतीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस की खबर है, पचपन शहर को शामिल किया गया है। इसमें से कुछ पॉइंट ऐसे हैं कि जो आपको याद रखने चाहिए, और क्वेश्चन वहां से आएगा तो आप अगर नहीं जान रहे होंगे गलत हो जाएगा, बाकी तो कर भी सकते हैं लेकिन और कुछ नहीं कर पाएंगे। इनमें भारत का कौन सा शहर शामिल है? किसमें? यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क की बात हो रही है। पचपन शहर जो शामिल है उसमें ग्वालियर का संगीत, कोझिकोड का साहित्य शामिल है। किस संस्थान ने एडॉप्टेशन गैप रिपोर्ट दो हज़ार तेईस जारी किया है? तो यू एन ई पी हमेशा जारी करता है। यह रिपोर्ट किससे संबंधित है? जलवायु परिवर्तन से, क्लाइमेट चेंज से संबंधित है। ये सब आसान है, ये सब आप पढ़े भी होंगे, लेकिन कुछ जैसे ब्लेचली डिक्लेरेशन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर मैं इंपॉर्टेंट लिख रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो इसका मतलब आपको पता होना चाहिए किससे संबंधित है। अगर ए आई आता है तो ए आई आप ए आई सेफ्टी से संबंधित है, सबमिट पहला है इसीलिए। चौबीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस को वर्ष दो हज़ार तेईस तक नदी डॉल्फिन के संरक्षण के लिए वैश्विक घोषणा पत्र पर कितने देशों ने हस्ताक्षर किए हैं? तो ग्यारह देश ने। वो ग्यारह देश कौन कौन से हैं? चूंकि डॉल्फिन से संबंधित है तो आप देखेंगे यही भारत और आसपास के क्षेत्र ही होंगे जो भी होंगे, Bangladesh, Bolivia, Brazil, Cambodia, Colombia, Ecuador, देखिए इक्वाडोर भी है, भारत भी है, नेपाल, पाकिस्तान, पेरू और वेनेजुएला है। ठीक है, नदी डॉल्फिन के संरक्षण के लिए वैश्विक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर कहाँ किए गए हैं? तो बोगाटो बोगाटा में, देखिए बोगा बोगोटा जो है बोगोटा कोलंबिया में। अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा नेटवर्क आई सी एन के संचालन समूह का सदस्य कौन बना है? तो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सी सी आई। स्लोवाकिया का प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं रॉबर्ट फिको। कई जगह प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं, बने हैं, कहीं नियुक्त हुए हैं तो कहीं चुने गए हैं, तो ये सब चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। हरिकेन ओटिस ने कहाँ तबाही मचाई है? तो अकापुल्को, अकापुल्को मेक्सिको। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, हरिकेन वहाँ बोलते हैं, चक्रवात अपने यहाँ बोलते हैं। ओटिस नाम है इसका, हरिकेन ओटिस, अकापुल्को जो है मेक्सिको में। किस किस संस्था संस्था ने इंटरकनेक्टेड डिजास्टर रिस्क रिपोर्ट दो हज़ार तेईस जारी की है? तो United Nation University Institute for Environment and Human Security ने इंटरकनेक्टेड डिजास्टर रिस्क रिपोर्ट दो हज़ार तेईस जारी की है, U N U E H S. किस देश के अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन, देखिए सौर गठबंधन I S A assembly के छठे सत्र की मेजबानी की है, किस देश ने की है? तो भारत ने, तीस अक्टूबर से। अब आप ये बताइएगा कि I S A का जो है हेडक्वार्टर कहाँ है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि एकमात्र भारत में ही है जो गुरुग्राम में है, गुरुग्राम में है I S A का हेडक्वार्टर, ठीक है, मात्र एक ही है इंटरनेशनल। भारत के किस संस्थान ने सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग में संयुक्त राष्ट्र का पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो I C A I, Institute of Chartered Accountant of India, Bharat के किस संस्थान को सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट में जो है संयुक्त राष्ट्र का पुरस्कार प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन U N W T O की पच्चीसवीं महासभा कहाँ आयोजित की गई है? तो समरकंद में, उज्बेकिस्तान में है। सोलह से बीस अक्टूबर की खबर है ये। W N T W T O जो है द्वारा भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का जो है दर्जा मिला है, सूची में शामिल किया गया है? तो धोर्डो गांव जो है गुजरात का, यही शामिल किया गया है। सबसे कम उम्र में इक्वाडोर के राष्ट्रपति का चुनाव किसने जीता है? तो डेनियल नोबोआ। अब चाहे कोई राष्ट्रपति या पी एम का पूछे या ना पूछे, इनको अगर पूछा जाएगा तो इनको जरूर पूछा जाएगा क्योंकि सबसे कम उम्र के हैं। किस संस्था ने one C G I A R भागीदारी में शामिल होने के लिए समझौता किया है? तो अंतर्राष्ट्रीय अर्धशुष्क उष्णकटिबंधीय फसल अनुसंधान संस्थान जो है शामिल होगा। अब इसका फुल फॉर्म क्या होता है सी जी आई ए आर का? खाद्य सुरक्षित भविष्य हेतु वैश्विक अनुसंधान भागीदारी, रिसर्च इंस्टीट्यूट है, ये सब रिसर्च के लिए है। तो अंतर्राष्ट्रीय अर्धशुष्क उष्णकटिबंधीय फसल अनुसंधान संस्थान I C R I S A T. Bharat और यू के के बीच पहली टू प्लस टू वार्ता कहाँ आयोजित की गई? तो नई दिल्ली में सोलह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को। इजराइल और हमास के बीच संघर्ष में फंसे भारतीयों को वहां से निकालने के लिए भारत ने कौन सा मिशन ऑपरेशन चलाया था? तो ऑपरेशन अजय। इजराइल और हमास के बीच जब युद्ध हो रहा था तब ऑपरेशन अजय चलाया था भारतीयों को निकालने के लिए भारत ने। अक्टूबर दो हज़ार तेईस में भारतीय भेषज संहिता आयोग I P C किसका सदस्य बना है? तो देखिए यहाँ पर है pharmacopoeial discussion group P D G का। किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति सामिया सुलुहू हसन ने भारत की राजकीय यात्रा की है? तो तंजानिया की है। अब ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जैसे कम उम्र वाला जो हो गया ऐसे ये भी है, तो आपको पता होना चाहिए। ये जो अभी हमने यहाँ पर discussion किया था, ऊपर कहीं चला गया, डोनियल नोबोआ का जो है ये सबसे कम उम्र के इक्वाडोर के राष्ट्रपति जो है। ऐसे ही पहली जो महिला है राष्ट्रपति सामिया सुलुहू हसन ने भारत की राजकीय यात्रा की है तो तंजानिया की है। किस विश्वविद्यालय द्वारा सामिया सुलुहू हसन को डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की गई है? तो जे एन यू के द्वारा, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी नई दिल्ली के द्वारा इनको डॉक्टरेट की डिग्री मिली है। भारत के बाहर विश्व के दूसरे सबसे बड़े हिंदू मंदिर अक्षरधाम मंदिर को उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो न्यू जर्सी यू एस ए में अक्षरधाम का उद्घाटन किया गया है। इजराइल ने फिलीपींस देखिए फिलिस्तीन के आतंकवादी समूह हमास के खिलाफ कौन सा ऑपरेशन प्रारंभ किया है? तो operation iron sword. Global hunger hunger index की बात कर रहे हैं, किसके द्वारा जारी किया जाता है? हमेशा जारी किया जाता है तो कर्सन वर्ल्ड वाइड एंड तथा बेल्ट हंगर हेल्प द्वारा जारी किया जाता है। इस सूची में भारत को जो रैंक मिला है एक सौ तेरहवां रैंक मिला है। दयनीय स्थिति है भारत की।
प्रशांत महासागर के द्वीप राष्ट्र वानुआतु जो है के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो Charlotte Salwai. Asia Pacific Institute for Broadcasting Development A I B D का लगातार तीसरी बार अध्यक्ष जो है भारत को चुना गया है। Asia Pacific Institute for Broadcasting Development. उत्तरी अमेरिका के पहले गांधी संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ह्यूटन ह्यूस्टन में जो है टेक्सास में, यू एस ए के। इसको याद रखिएगा, गांधी संग्रहालय उत्तरी अमेरिका का पहला है, ह्यूस्टन में है। भारत के बाहर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा स्टैचू ऑफ इक्वलिटी का अनावरण जो है मैरीलैंड यू एस ए में किया गया है। सबसे बड़ी है प्रतिमा statue of equality doctor Bhimrao Ambedkar ji से संबंधित है। वैश्विक नवाचार सूचकांक दो हज़ार तेईस किसके द्वारा जारी किया गया है? तो जो है विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक, वैश्विक नवाचार सूचकांक दो हज़ार तेईस जारी किया जाता है, विश्व बौद्धिक सूचकांक, विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक। और इसमें जो टोटल देश जो शामिल हैं एक सौ बत्तीस देश शामिल हैं। शीर्ष स्थान पर बात करें तो स्विट्जरलैंड है। भारत का स्थान बात करें तो चालीस नंबर पे है भारत। फिर नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के किस सत्र के उच्च स्तरीय खंड का आयोजन किया गया है? तो अठहत्तरवें नंबर का है। अठहत्तरवें सत्र की जो अध्यक्षता किए हैं डेनिस फ्रांसिस ने किया है। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग दो हज़ार चौबीस में किसके द्वारा जारी की गई है? तो टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, इस सूचकांक में शीर्ष जो संस्थान है यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड है, यूनाइटेड यू के का है, यूनाइटेड किंगडम का। इस सूचकांक में कौन सा भारतीय संस्थान शीर्ष स्थान पर है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु। किस समूह ने संयुक्त अंत, अंतरिक्ष उद्यम की घोषणा की है? तो I T U to जो है संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम की घोषणा किया है। किन देशों के सैन्य नेताओं ने साहेल सुरक्षा समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो माली, बुर्किना फासो और नाइजर। अब ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, साहेल सुरक्षा समझौता किससे संबंधित है? इस समझौते की घोषणा जो है बा, बामाको माली की राजधानी में किया गया है। संयुक्त राष्ट्र जलवायु महत्वाकांक्षा शिखर सम्मेलन United Nation Climate Ambition Summit दो हज़ार तेईस जो है न्यूयॉर्क यू एस ए में आयोजित हुआ है। विश्व धरोहर समिट जो है पैंतालीसवीं बैठक जो है रियाद सऊदी अरब में हुआ है। और बैठक में जो भारतीय स्थलों को विश्व धरोहर में शामिल किया गया है, शांति निकेतन जो पश्चिम बंगाल का है, होयसल के पवित्र मंदिर समूह को शामिल किया गया है। होयसल समूह की बात जो हो रही है मंदिर की तो कर्नाटका में है। भारत के कितने यूनेस्को विश्व उसमें धरोहर में शामिल हो गए? तो बयालीस, यही दोनों लास्ट हैं। और दक्षिण अफ्रीका के किस शहर को गांधी वाक का आयोजन किया गया है, किस शहर में? तो जोहान्सबर्ग में गांधी वाक का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि अमेरिका के किस शहर द्वारा सनातन धर्म दिवस मनाने की घोषणा की गई है? तो लुइसविले केंटकी का केंटकी में। लुइसविले में सनातन धर्म दिवस तीन दिसंबर को मनाया जाएगा।
लीबिया में किस तूफान को भयंकर तबाही मचाई है? तो डैनियल तूफान जो है लीबिया में तूफान मचाया है, भयंकर तबाही मचाया है। विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों best country in the world की रैंकिंग दो हज़ार तेईस किसके द्वारा जारी की गई है? तो U S U S News and World Report द्वारा। इसमें बात करें तो दो हज़ार तेईस में इस सूची में जो शीर्ष स्थान है स्विट्जरलैंड है। इस सूची में भारत का जो स्थान मिला है वो तीसवां रैंक है। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन शुभारंभ कब किया गया है? तो नौ दिसंबर दो हज़ार तेईस वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का शुभारंभ हुआ है। किस देश ने मिनटमैन थ्री मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो अमेरिका द्वारा। मिनटमैन दो मिनटमैन थ्री किस तरह की मिसाइल है? तो अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल है, आई सी बी एम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में भारतीय दूतावास स्थापित करने की घोषणा की है? तो तिमोर लेस्ते। काठमांडू कूलिंग साहित्य महोत्सव का आयोजन जो हुआ है ललितपुर नेपाल में हुआ है। महोत्सव के जो किन देशों में भाग लिया है, किन किन देशों ने? तो भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका ने भाग लिया है। तिरालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन जो हुआ है चार से सात सितंबर को हुआ है जकार्ता इंडोनेशिया में। विश्व प्रतिभा रैंकिंग दो हज़ार तेईस की बात करते हैं, किसके द्वारा जारी किया गया है? तो International Institute for Management Development. इस रैंकिंग में जो देश शामिल है टोटल चौंसठ है। प्रथम रैंक स्विट्जरलैंड को मिला है सौ स्कोर के साथ। भारत की रैंक छप्पन नंबर पे है। तो अभी आप यहाँ तक आप अंतर्राष्ट्रीय खबर को देख लिए हैं, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। Thank you.